नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका वीडियो गुरु के इस सेशन में। और आज हम यहाँ पर इंडियन ज्योग्राफी का डिस्कस करेंगे, इंडियन प्लेटूज। तो इंडियन प्लेटूज को, सारे इंडियन प्लेटूज को जानने से पहले हम ये जानेंगे कि एग्जैक्टली प्लेटू होता क्या है। आपको यहाँ पर एक पिक्चर दिख रहा है और वो पिक्चर ये दिख रहा है कि बेसिकली ये प्लेटू है क्या। तो यहाँ पर आपको कुछ हाइट में दिख रहा है, हमने ये इंडिकेशन दिया हुआ है कि जो हाइट का एरिया है ये आपका प्लेटू है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रैपिडली यानी कि स्पॉन्टेनियस प्रोग्रेस हो रही है। किसकी प्रोग्रेस हो रही है? ये जो मिट्टी है ये कहीं ना कहीं एक ऊंचाई पर यहाँ पर स्थापित हो रही है, ऊंचाई पर इकट्ठी हो रही है और एक ये ऊंची संरचना का निर्माण कर रही है। तो कभी भी अगर आपसे ये पूछा जाए कि पठार होंगे क्या, तो एग्जैक्टली आप कहेंगे कि पठार कोई उच्च भूमि होती है, यानी कि प्लेन से ऊपर उठी हुई भूमि जो है वो पठार कहलाती है। तो पिक्चर के माध्यम से आपने इतना समझा। आगे बढ़ते हैं अब जल्दी से। अब यहां पर हम ये देखते हैं कि आखिरकार जो समतल से ऊंची भूमि है वो तो पर्वत की भी है, लेकिन यहां पर थोड़ा सा समझेंगे। जैसे अगर हम इस एरिया की बात करें तो यहां पर अगर हम बात करेंगे, मान लेते हैं एक माउंटेन है, ठीक, यह माउंटेन है एक, और इस माउंटेन का ये जो समतल वाला एरिया है, मान लेते हैं इसका एक समतल वाला जो एरिया है, इट इज कॉल्ड प्लेटू। समझ रहे हैं ना? यानी कि किसी भी पहाड़ की, किसी भी पर्वत की जो ऊपर की समतल भूमि है वो आपकी एग्जैक्टली क्या कहलाएगी, प्लेटू या पठार कहलाएगी। तो यहां तक पठार समझ में आ गया होगा कि आखिरकार पठार ये होता क्या है। अब इंडियन प्लेटूज की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं यहां पर कि लोकेशन वाइज आपको मैप में क्लियर हो जाएगा। अब यहां पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है बुंदेलखंड प्लेटू। जी हाँ, ये बुंदेलखंड प्लेटू की बात है। फिर आपको दिख रहा है ये बघेलखंड प्लेटू। अब ये बघेलखंड प्लेटू है और आपको दिख रहा है ये मालवा प्लेटू। अब यहां पर आप देखिए मालवा प्लेटू का जो नॉर्दर्न पार्ट है, यानी कि इसका जो इसके उत्तर में है, नॉर्थ में है, वो आपका बुंदेलखंड प्लेटू हो गया। और इसके आप देख सकते हैं जो उत्तर पूर्व का जो भाग है वो आपका बघेलखंड प्लेटू का भाग हो गया। तो ये भी मालवा के यानी कि मालवा प्लेटू के नॉर्थ का पार्ट हो गया और नॉर्थ ईस्ट का पार्ट हो गया। ये दोनों क्या हो गए आपके बुंदेलखंड और बघेलखंड। तो यानी कि इनका एरिया भी आपस में कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत टच होता है, ठीक, बुंदेलखंड, बघेलखंड, हालांकि ये तीनों अलग-अलग पठारों के नाम से जाने जाते हैं। अब एक सबसे महत्वपूर्ण आपको पठार दिख रहा है यहां पर, जिसको हम लोग कहते हैं छोटा नागपुर प्लेटो। छोटा नागपुर प्लेटो को हम लोग कहते हैं Ruhr of India. Ruhr of India का मतलब ऐसा माना जाता है कि बेसिकली ये जो पठार है इसको दो भागों में डिवाइड हो जाता है। एक हम लोग कहते हैं हजारीबाग का भी पठार है और दूसरा कोडरमा का पठार है, समझ रहे हैं ना। तो एक, एक पार्ट हो गया हजारीबाग का पठार और दूसरा कोडरमा का पठार हो गया। तो यहाँ पर मिनरल्स वगैरह का प्रोडक्शन ज़्यादा है सबसे ज़्यादा, तो इसीलिए हम लोग इसको भारत का रूर क्षेत्र के नाम से भी जानते हैं। फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक पठार आपको नॉर्थ ईस्ट का दिख रहा है, जिसको मेघालय की राजधानी है शिलांग, उसी को हम लोग या जो उसकी ऊंचाई हाइट की भूमि है, यानी कि जो पर्वतों की जो समतल भूमि है, उसको हम लोगों ने नाम दिया है, क्या नाम जियोग्राफिकल दिया गया है, उसको हम लोग कहते हैं शिलोंग का पठार। ठीक, फिर आपको यहाँ पर दिख रहा है कि दंडकारण्य का पठार, यह दंडकारण्य का पठार की अगर लोकेशन वाइज हम देखते हैं बात, तो बेसिकली ये छत्तीसगढ़ का रीजन है। कौन सा रीजन है? छत्तीसगढ़ का रीजन है। इसमें कुछ आंध्र प्रदेश का भी एरिया आता है। तो ये दंडकारण्य का पठार है। तो ये तो हमारी दंडकारण्य के पठार की बात हो गई। अब आप साउथ में अगर बात करेंगे तो ये तेलंगाना का पठार है। कौन सा पठार है? ये तेलंगाना का पठार है। और ये हो गया आपका कर्नाटक का सेक्टर, कर्नाटका का पठार। और इससे ऊपर यह दक्कन, जिसको हम लोग डेक्कन प्लेटू कहते हैं, ये दक्कन का पठार है। तो आप देख सकते हैं लोकेशन वाइज आपको समझ में आ रहा होगा कि ये मध्य प्रदेश वाला हो गया, उत्तर प्रदेश का क्षेत्र हो गया, ये झारखंड बिहार वाला क्षेत्र हो गया। इसकी अगर बात करेंगे तो दक्कन का ये हो गया क्षेत्र, इसकी ये तेलंगाना का क्षेत्र हो गया, ये छत्तीसगढ़ का दंडकान दंडकारण्य क्षेत्र हो गया, ये कर्नाटक का क्षेत्र हो गया, ये शिलोंग का क्षेत्र हो गया। तो ये लोकेशन वाइज बात हो गई कि ये, ये हमारे इंडियन प्लेटूज कहे जाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब आगे आप देख सकते हैं कि प्लेटूज की हमने यहाँ पर डेफिनेशन रखी है कि अभी तो आपने पिक्चर के माध्यम से समझा। अब यहाँ पर समझ लेते हैं कि basically geology and physical geography के अकॉर्डिंग क्या कहा जाता है। अगर हम कहें according to geology and physical geography, plateau also called a high plain और table land is an area of height land. यानी कि सीधे सीधे कह सकते हैं कि जो जियोलॉजी के अनुसार और जो भौतिक भूगोल है उसके अनुसार पठार क्या है, जैसा कि अभी हमने बताया था कि एक समतल भूमि है, यानी कि हाइट की एक जो समतल भूमि है उसको एक टेबल लैंड भी कहा जाता है। बिल्कुल ये टेबल जैसी एक बन जाती है आकृति, तो टेबल लैंड भी कहा जाता है। और यह एक हाइट की भूमि का हमेशा क्षेत्र होता है। तो कभी भी अगर आपसे पूछा जाए तो पठार सीधा सा एक लाइन में कहेंगे, पहाड़ के ऊपर की जो समतल भूमि है वो आपकी क्या कहलाती है, पठार कहलाती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अब हम लोग आगे देखते हैं कि बेसिकली और क्या-क्या पठार के पॉइंट हो सकते हैं। यूजुअली कंसिस्टिंग ऑफ रिलेटिविटी, यानी कि हम कह सकते हैं कि एक उच्च भूमि का जो क्षेत्र है उसमें हम लोग क्या कह सकते हैं कि जो अपेक्षाकृत कैसे होते हैं, सपाट प्लेन होते हैं, समझ रहे हैं ना। यानी कि रिलेटिवली अगर हम बात करते हैं flat terrain that is released significantly above the surroundings area often with one or more sides with steep slopes. इसके मतलब क्या हो गया? इसके मतलब ये हो गया कि जो उच्च भूमि का क्षेत्र है उसमें आमतौर पर जो अपेक्षाकृत सपाट इलाके होते हैं, यानी कि जो हाइट का एरिया है सीधे सीधे उसका जो प्लेन एरिया होगा और जो आसपास के क्षेत्र से काफी उठा हुआ होगा। ऐसे समझ लेते हैं इसको, एक फिगर के माध्यम से हम मान लेते हैं कि ये एक हमारा माउंटेन टाइप से है और इस माउंटेन का ये एरिया समतल है और ये इसके पैरेलल की लैंड है। तो ऑब्वियसली ये जो प्लेन वाला एरिया है इसके ऊपर का, तो ये कैसा है? ये उससे उठा हुआ है। तो जब उठा हुआ है तो ये आपका क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा प्लेटू। समझ रहे हैं ना बात? तो ये आपका प्लेटू हो गया, ये जो एरिया पूरा है ये प्लेटू का कहा जाएगा। ठीक है, यानी कि आसपास का जो लोकेशन है, जो एरिया है, उससे काफी उठा हुआ होता है और अक्सर खड़ी ढलानों के साथ एक या अधिक तरफ का होता है। यानी कि जो ये साइड हैं, ये साइड्स हैं, जिनको हम लोग कहेंगे ढलान या इसके किनारे। क्लियर है बात? चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला देखते हैं पठार के बारे में नया पॉइंट क्या है हम लोगों का। नया पॉइंट अगर हम बात करें तो इसका निर्माण कैसे होता है, कैसे प्लेटूज का फॉर्मेशन होता है, तो हम कह सकते हैं plateaus can be formed by a number of progress including upwelling of volcanic magma. यानी कि यहां पर एक एग्जाम्पल दिया गया है कि बेसिकली ये पठार का निर्माण हुआ कैसे, तो वॉल्केनिक मैग्मा हो गया, ठीक है। और दूसरा अगर हम बात करते हैं इरप्शन ऑफ लावा, किसकी अगर हम बात करते हैं कि लावा की बात करते हैं, लावा जो बाहर निकलेगा, ठीक, फिर वहां पर जो लावा बाहर निकलेगा उसके कारण जो पठार बनेगा वो तो एक वॉल्केनिक माउंटेन हो गया, यानी कि एक टाइप हो गया। अभी आगे हम टाइप की बात करेंगे। तो मैग्मा के निकलने के कारण जो लावा बाहर निकलेगा वो लावा जहां जहां पर जमा होगा वहां वहां पर भी क्या बन जाएगा, पठार बन जाएगा। यानी कि जो प्लेन एरिया है उससे थोड़ा सा जो ऊपर की जमीन बन जाएगी वो भी जमीन कैसी होगी, फ्लैट होगी, तो वो भी आपका पठार कहलाएगा। और जल और हिमनद, जल और हिमनद का मतलब यह हो गया कि जो हिमखंड हैं, अगर हम ग्लेशियर्स की बात करते हैं, तो ग्लेशियर्स भी जब हम कहते हैं पिघलते हैं या कुछ होता है तो वहाँ पर भी एक जो प्लेन एरिया बन जाएगा तो वहाँ पर भी एक पठार नुमा आकृति यानी कि जो प्लेन एरिया बनेगा वो पठार नुमा आकृति कहलाएगा। तो यानी कि हम सीधे सीधे कह सकते हैं formed by number of progress including upwelling, volcanic, magma और लावा, ये सारे इन क्रियाओं से ही पठार का निर्माण होता है। तो ये तो पठार की एक डेफिनेशन हो गई, पठार का फॉर्मेशन हो गया कि कैसे पठार बनेगा। ठीक है, चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। अगला देखते हैं पठार का एक और पॉइंट है कि पठार बेसिकली जो आसपास के वातावरण है उनके वातावरण के हिसाब से पठार को अलग-अलग टाइप से डिवाइड किया गया है। तो plateaus are classified according to their surroundings, जो उनके चारों तरफ का वातावरण है, इन्वायरमेंट है, उसके अनुसार पठार के तीन पार्ट हैं। पहला आप देख सकते हैं जिसको लिखा हुआ है हम लोगों ने इंटरमाउंटेन, क्या बोलते हैं इसको, इंटरमाउंटेन प्लेटू। मोस्ट इंपॉर्टेंट, इनके नाम जरूर याद रखेंगे, ये टाइप्स हो जाएँगे, यानी कि कह सकते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ प्लेटूज। दूसरा है पीडमोंट और तीसरा है कॉन्टिनेंटल, यानी कि थ्री टाइप्स के आपके प्लेटूज हो गए। ठीक है, ये क्लियर होना चाहिए। आपने अभी देखा फर्स्ट, सेकेंड, ठीक है, ये तीनों इसके टाइप हो गए, थ्री टाइप्स के। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला आप लोग देख सकते हैं, अब हमने इसको अलग-अलग यहां पर एक्सप्लेन आप लोगों के लिए किया है। पहला है intermontane plateau. Intermontane plateau basically है क्या? Intermontane plateaus are the highest in the world. अगर आपसे पूछा जाए तो आप सीधे-सीधे कहेंगे कि कैसे हैं, हाईएस्ट हैं इन द वर्ल्ड, यानी कि ये सबसे ऊंचे माने जाते हैं। कैसे माने जाते हैं? सबसे ऊंचे। क्लियर है बात? सबसे ऊंचे माने जाते हैं। अगर हम बात करें कि बॉर्डर्ड बाय माउंटेन्स, और कैसे हैं, जो कि पहाड़ों से घिरे हुए हैं, ऐसे समझेंगे, अभी पिक्चर के माध्यम से मान लेते हैं कि ये एक भूमि है और फिर दे दी गई, फिर ये इस तरीके से जो ये एरिया बनेंगे ये सारे के सारे आपके क्या कहलाएंगे, इंटरमाउंटेन प्लेटू का एग्जाम्पल हो सकता है। और इसका अगर सबसे अच्छा एग्जाम्पल की बात करेंगे तो तिब्बत का पठार।
क्या बात हो जाएगी? तिब्बत का पठार। तो एक लाइन में आप कह सकते हैं इंटर माउंटेन प्लेटूज कौन कौन से होते हैं जो कि बहुत हाइट पर स्थित होते हैं, वर्ल्ड में माना जाता है सबसे ऊंचे स्थित होते हैं, और इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल क्या हो सकता है? तिब्बत का पठार। आगे बढ़ते हैं हम लोग, ये तो बात होगी हमारी इंटर माउंटेन प्लेटू की। आगे बात करते हैं हम लोग अब इंटर माउंटेन प्लेटू का आप लोग समझ सकते हैं, एक एग्जाम्पल है, आप यहां पर देख सकते हैं, ये पहाड़ हो गया, ठीक है, माउंटेन रेंज है, ये भी आपकी माउंटेन रेंज है। इसके और इसके बीच का जो ये एरिया है ये कैसा एरिया है? फ्लैट है, यानी कि प्लेन एरिया है, ठीक है। तो ये जो एरिया है ये क्या कहलाएगा आपका? ये कहलाएगा इंटर माउंटेन प्लेटू। बात क्लियर हो जानी चाहिए। तो सीधा सीधा कहोगे आप, दो पहाड़ों के बीच की जो समतल भूमि है वो क्या कहलाती है? इंटर माउंटेन पठार या इंटर माउंटेन प्लेटू के नाम से जानी जाती है। तो इस पिक्चर से पूरा इंटर माउंटेन प्लेटू क्लियर हो जाना चाहिए सबको। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग दूसरे टाइप की बात करते हैं इसकी। और दूसरा टाइप आप देख रहे हैं लावा और वॉल्केनिक प्लेटू, यानी कि ज्वालामुखी पठार। अब ज्वालामुखी पठार का निर्माण कैसे होता है सारे लोग समझते हैं कि बेसिकली जो ज्वालामुखी पर्वत हैं, जब ज्वालामुखी से यानी कि ब्लास्ट होगा, उसके लावा से जो भी समतल भूमि थोड़ा सा ऊपर उठ जाएगी, वो समतल भूमि जो उठ जाएगी और उठी हुई समतल भूमि क्या कहलाती है? हमारी पठार कहलाती है। तो इस क्रिया से क्या बनता है? पठारों का निर्माण होता है और ऐसे पठार वॉल्केनिक प्लेटूज कहलाते हैं। ठीक, तो आप सीधे सीधे कहेंगे लावा और volcanic plateaus are the plateaus that occurs in areas was wide spread spared volcanic eruptions, यानी कि सीधा सीधा निकलता है कि लावा और ज्वालामुखी ऐसे पठार हैं जो व्यापक ज्वालामुखी के विस्फोट से होती हैं। जैसे हम एक एग्जांपल देते हैं आपको, मान लीजिए ये एक ब्लास्ट हुआ, ठीक, और ब्लास्ट होकर के ये जमीन पे ये फैल के गया, तो बेसिकली ये जो एरिया है ये तो पहाड़ के जो समतल हो गई, ये तो लैंड का एरिया हो गया ना, इससे नीचे तो अर्थ है, ये तो अर्थ हो गया, ठीक है। अब इससे भी ऊपर जो यहां पर इकट्ठा होगा, जो यहां पर इकट्ठा होगा ये गिरेगा, तो ये थोड़ा सा लैंड से ऊपर का एरिया बन गया, तो ये सब क्या कहलाएगा? पठार कहलाएगा।
बात समझ में आ गई होगी कि यानी कि वाल्केनिक जो एरप्शन हो रहा है, जो लावा वगैरह निकल रहा है, उससे जो समतल से जो ऊँची भूमि का निर्माण होगा वो क्या कहलाएगा? ज्वालामुखी पठार के नाम से जाना जाएगा। क्लियर होना चाहिए यहाँ तक। आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट देखते हैं ज्वालामुखी पठार के कुछ और पॉइंट्स। अब यहाँ पर एक बात हम देख रहे हैं कि जो मैग्मा निकलेगा, magma comes through narrow crackers, यानी कि जो एक परत है उसमें संकीर्ण दरारें पड़ गई हैं, उन दरारों के माध्यम से निकलता है मैग्मा और बाहर आकर के क्या हो जाता है, जो ये मैग्मा निकलेगा, ये मैग्मा बाहर आकर के क्या हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा। ठीक है, ये बाहर आकर के जब मैग्मा फिक्स हो जाएगा तो लावा की चादरों से, यानी कि सीधा सीधा वही बात हो रही है कि ये जो लावा आया है, ये जो इकट्ठा हो रहा है, ये सब क्या है, ये लावा है। और ये लावा जो है, ये क्या होगा, लावा एक ऊँची आकृति, एक हाइट बन जाएगी। ठीक है, इसी हाइट को नाम दिया गया प्लेटू। ठीक है, इसको नाम दे दिया गया प्लेटू। तो बहुत क्लियर है इसमें, क्योंकि मैग्मा जो है एक बहुत बड़े क्षेत्र में फैली हुई एक संकीर्ण दरारों के माध्यम से निकलता है। ठीक है ना, कि बहुत दूर तक गया और वहां पर जो नॉर्मल प्लेस है, जो समतल भूमि है, उससे ऊपर जमता चला गया और एक नॉर्मल प्लेस से जो हाइट की आकृति बन गई उसको हम लोगों ने पठार कहा। और इसीलिए कहा जाता है कि जो लावा की चादरें हैं, ये परत या लावा की ज्वालामुखी पठार बनाती है। क्लियर है ना बात, ये सारे लोगों को क्लियर होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, अगर हम आगे बढ़ते हैं तो वॉल्केनिक प्लेटू की एक और बात करते हैं। यहां पर आप देख सकते हो डेक्कन प्लेटू की बात की गई है कि डेक्कन प्लेटू कैसा है। एक एग्जाम्पल है, the Deccan plateau in India and the Columbia plateau in the United State are example of lava plateaus या वॉल्केनिक प्लेटूज। सीधे सीधे कह सकते हैं कि जो भारत में जो डेक्कन प्लेटू है, अभी हमने बात की थी, पिक्चर आपको दिखाया था, साउथ का जो एरिया है वहां पर डेक्कन प्लेटू है। तो इस डेक्कन प्लेटू को हम लोग क्या कहते हैं, ये एक वॉल्केनिक प्लेटू के नाम से जानते हैं, क्योंकि ये भी जो ज्वालामुखी की जो क्रिया हुई, जो लावा निकला, उससे इस पठार का निर्माण हुआ। और इसी तरीके से अमेरिका के कोलंबिया पठार की बात करते हैं तो कोलंबिया के पठार का निर्माण भी ज्वालामुखी क्रिया के द्वारा ही होता है। उससे निकलने वाले लावा से एक ऊँची भूमि की आकृति बनती है, उस ऊँची भूमि की आकृति को नाम दे दिया गया पठार। ठीक है, तो ये तो ज्वालामुखी पठार के या वॉल्केनिक प्लेटूज के दो एग्जाम्पल आप लोगों के सामने हो गया। तो कभी अगर पूछा जाए डेक्कन प्लेटू कैसा है तो आप सीधे सीधे कह सकते हैं डेक्कन प्लेटू कैसा है, it is a volcanic plateau. अगर कभी कभी आपसे पूछा जाए कि कोलंबिया प्लेटू कैसा है यूनाइटेड स्टेट का, तब भी आप कह सकते हैं इट इज अ वॉल्केनिक और लावा प्लेटू। क्लियर है यहाँ तक? आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब यहाँ पर पिक्चर के माध्यम से हमने समझाने की कोशिश की है, आप लोग समझ सकते हैं। बेसिकली ये आप समझ सकते हैं कि ये जो है ये नीचे की भूमि है, ठीक, ये सब कैसी नीचे की भूमि है, और ये इससे नीचे का हम मान लेते हैं ये अर्थ है, ठीक, ये सब पृथ्वी के नीचे की संरचना है। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं ये एक पतली आकृति नुमा इससे निकला, क्या निकला, ब्लास्ट हुआ, जब ये क्रेटर बन गया, ज्वालामुखी पर्वत बन गया। और जब यहाँ से ये लावा फैल रहा है, आप देख रहे हैं ये दोनों तरफ इस तरीके से फैला हो रहा है, और ये आपका इसका फैल करके इस तरीके से संरचना बन गई, ठीक है। ये जो संरचना बन गई, ये सारी की सारी संरचना जो है ना, इसके जो भी ऊंची संरचना बनेगी ये सब आपकी प्लेटूज कहलाएंगी, समझ रहे हैं ना। ये सारी की सारी संरचना क्या कहलाएंगी, तो इसीलिए देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है वॉल्केनिक लावा, यहाँ पर लिखा हुआ है, इससे ही जो निर्माण करके ऊंची संरचना बनेगी वो आपकी एक वॉल्केनिक प्लेटू कही जाएगी। क्लियर होना चाहिए यहाँ तक। आगे बढ़ते हैं, अगला आप देख सकते हैं the next is Piedmont plateau. कौन सा है? पीडमोंट प्लेटू। अब पीडमोंट प्लेटू क्या है? Piedmont plateaus are bordered on one side by the mountains, यानी कि एक तरफ क्या है, ऐसे समझेंगे, एक तरफ हम मान लेते हैं उसके पर्वत है, मान लीजिए ये एक तरफ पर्वत हो गया, ठीक है, and one side other by the plain, और एक तरफ कैसा हो गया, प्लेन का एरिया हो गया, यानी कि एक ऐसा पठार जिसके एक तरफ हो गया पर्वत और एक तरफ हो गया प्लेन का एरिया, वो कहलाएगा हमारा पीडमोंट पठार। तो सीधे सीधे कह सकते हैं Piedmont plateaus are bordered on one side by the mountains and other by the plains और सी। देखिए दोनों चीजें हैं, यानी कि प्लेन भी हो सकता है, तो हम ऐसा करते हैं कि यहां पर एक तरफ सी मान लेते हैं और दूसरी तरफ हम एक पर्वत मान लेते हैं, तो ये दोनों चीजें हैं, यानी कि ये हो गया सी का एरिया और ये हो गया एक पर्वत का एरिया, तो ऐसे जो पठार बनेगा तो वो क्या कहलाएगा, हमारा पीडमोंट प्लेटू कहलाएगा। ठीक, अगर हम इसके एग्जाम्पल की बात करें तो आप देख सकते हैं कि पर्वत और अटलांटिक जो मैदान है उनके बीच में ईस्टर्न यूएसए का पीडमोंट पठार इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल बन सकता है, यानी कि Piedmont plateau of the eastern United State between the mountains and the Atlantic coastal plains is an example of the Piedmont plateau. Clear? आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं पिक्चर के माध्यम से जो कि हम बनाने की कोशिश आप लोगों के साथ में किए हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे, देखिए ये हो गया आपका माउंटेन, क्लियर, और ये आपकी प्लेन भूमि हो गई, ठीक, और ये हो गया समतल का एरिया, ठीक है। तो अभी बात हुई one side mountain and other side sea, clear. तो जो अदर साइड की सी हो जाएगी, यानी कि एक तरफ समुंदर है या पानी का लेवल है, दूसरी तरफ पहाड़ है, उसके बीच की जो समतल भूमि है वो क्या कहलाएगी, आपकी पीडमोंट प्लेटू कहलाएगी। बहुत इजी है, पिक्चर के माध्यम से समझेंगे तो और भी आसान आपका हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग महाद्वीपीय पठार, किस पर बढ़ते हैं, महाद्वीपीय पठार, कॉन्टिनेंटल प्लेटू। कॉन्टिनेंटल प्लेटू की बात करते हैं तो ये कैसे प्लेटू है, यानी कि कॉन्टिनेंटल प्लेटू की बात करेंगे तो are bordered on all sides by plains और ओशियंस, यानी कि जो सभी तरफ से कैसे महासागरों के द्वारा घिरे होंगे, यानी कि वो क्या होंगे, पहाड़ों से या, या महासागरों के द्वारा घिरे हुए होंगे, और जो पहाड़ों से दूर भी होंगे कुछ ना कुछ। एग्जाम्पल हम देख सकते हैं इसका, एंटार्क्टिक प्लेटू या ईस्टर्न अंटार्कटिका में जो ध्रुवीय पठार है, जिसको हम लोग कहते हैं ध्रुवीय पठार या पोलर प्लेटू, वो भी इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल हो सकता है। तो आप देख सकते हैं यहां पर इसके माध्यम से है, या आप देख सकते हैं कि एक ओशियन का दिख रहा है आपको, ठीक, forming away the mountains. Clear. आगे हम देखते हैं इसको, इसकी संरचना आप देख सकते हैं। देखिए अब यहां पर आपको दिख रहा है ये सी का लेवल हो गया और ये सी का लेवल हो गया। ये आपकी जो दोनों तरफ से है आकृति, ये जो आपका एरिया हो गया ये कॉन्टिनेंटल प्लेटू हो गया। क्लियर है भाई, ये कॉन्टिनेंटल प्लेटू का निर्माण हो गया। तो ये अभी आपने तीनों टाइप के जो प्लेटूज देखे कि कैसे कैसे प्लेटूज हो सकते हैं, उनका क्या क्लासिफिकेशन हो सकता है, पठार कहते किसको हैं। आगे देखते हैं हम लोग। अब आपको इंडियन प्लेटूज के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं, जो कि अभी हमने मैप के माध्यम से देखा था। The first is Bundelkhand plateau. Bundelkhand plateau कैसा है? अगर भौगोलिक यानी कि जियोग्राफिकल बात करेंगे या इसके कल्चरल एस्पेक्ट की बात करेंगे तो कहेंगे भारत में एक पर्वत श्रृंखला भी है। क्या है? It is also a mountain range भी है, ठीक। इन सेंट्रल इंडिया, क्योंकि मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश वाला एरिया है, ठीक है। द हाई, अगर हम कहें हिली रीजन कैसा है, एक पहाड़ी क्षेत्र है, ठीक, is now divided between the states of Uttar Pradesh and Madhya Pradesh. तो आपका सीधा सा एग्जाम्पल हो सकता है कि कहां कहां पर है, तो आप कहेंगे उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश का जो एरिया है वो बुंदेलखंड एक बहुत बड़ा क्षेत्र माना जाता है, जिसको एक सांस्कृतिक महत्व भी है। आल्हा ऊदल वगैरह भी लोग यहाँ से जुड़े हुए हैं बुंदेलखंड के क्षेत्र से। तो बुंदेलखंड का पठार के बारे में कभी भी अगर पूछा जाए तो जैसे अभी हमने बात की थी कि जो मालवा प्लेटू का जो नॉर्दर्न, जो उसके नॉर्दर्न साइड में है, वो कौन सा पठार हो जाएगा, हमारा बुंदेलखंड का पठार हो जाएगा। अब हम बात करेंगे इंडियन प्लेटूज में बुंदेलखंड प्लेटू की। बुंदेलखंड प्लेटू कैसा प्लेटू है, आप समझ सकते हैं कि हमने अभी बात की थी जो मालवा का प्लेटू है उसका जो नॉर्थ का पार्ट है वो बुंदेलखंड प्लेटू कहलाता है। अब बुंदेलखंड प्लेटू की अगर बात करेंगे तो भारत और गंगा जी, समझ लीजिए, भारत और गंगा का जो मैदान है और साउथ विंध्य पर्वत का बीच का क्षेत्र है उसके बीच में स्थित है, यानी कि कह सकते हैं situated between Indo Gangetic plain to the north and the Vindhyachal range to the south. Clear है ना ये बात? तो यहां पर आपसे अगर लोकेशन सिचुएशन पूछी जाए उसकी तो आप एग्जैक्टली बता सकते हैं। फिर आप ये समझ, समझ लीजिए इसमें कि यह है क्या, एक धीरे धीरे ढलान वाला, ऐसे समझिए कि जो एक एरिया है और इस तरीके से जो स्लोपिंग हुई है, जो ढलान है वो बहुत स्लोली है, यानी कि स्लोली स्लोली है। जो ढलान है ये बेसिकली ढलान है। बात समझ में आ गई? यानी कि जो स्लोली स्लोली ढलान हो रहा है ये एरिया है और ये थोड़ा सा ऊंचा एरिया बनेगा। तो इसको हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पर बंजर पहाड़ी इलाकों में जो वनस्पतियों के साथ में है और ये यहाँ पर एक ऊंचाई नुमा आकृति के रूप में बन गया है, तो इसको हम लोग पठार कहते हैं, बुंदेलखंड का पठार। और इसका बहुत ऐतिहासिक महत्व भी रहा है। अगर हम बात करें आल्हा ऊदल वगैरह की तो वो भी बुंदेलखंड के क्षेत्र से ही संबंधित रहे हैं। तो आप सीधे सीधे कह सकते हैं it is a gently sloping up upland, यानी कि ये एक धीरे धीरे ढलान वाला एक एरिया है, ठीक। और एक हिली टेरेन है, यानी कि जो आ, कह सकते हैं ऊंचाई का जो क्षेत्र है वो एक बन गई जो समतल आकृति है, उसको हम लोग कह सकते हैं बुंदेलखंड का पठार। तो ये अगर लोकेशन की बात की जाएगी तो लोकेशन की बात में आप लोग यहां पर देख सकते हो लोकेशन वाइज मध्य प्रदेश और यूपी और एमपी का एरिया है, याद रखिएगा यूपी और एमपी का इसका एरिया है, ठीक है। अब बुंदेलखंड के पठार में यहां पर अगर आप देखोगे तो ये दिख रहा है बुंदेलखंड का पठार, ठीक है, ये मध्य प्रदेश का लोकेशन है और हमारा उत्तर प्रदेश भी है, यानी कि दोनों का जो है ये बुंदेलखंड का लोकेशन वाइज पठार माना जाता है। आप लोकेशन से इजीली इसको देख सकते हैं मैप में। आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट प्लेटू है हमारा मालवा का प्लेटू। अब मालवा का प्लेटू हमने बता दिया। अगर कभी आपसे यह पूछा जाए कि मालवा प्लेटू के नॉर्थ का प्लेटू कौन सा कहलाता है तो आपका आंसर होगा बुंदेलखंड। अगर पूछा जाए उसके नॉर्थ ईस्ट का पार्ट कौन सा कहलाता है तो आप कह सकते हैं बघेलखंड का पठार। ठीक, तो मालवा की अगर बात करें, Malwa is a historical region, एक ऐतिहासिक स्थल है। अब ये ऐतिहासिक स्थल जो है, अब अगर हम बात करें इसका निर्माण कैसे हुआ तो हम सीधे सीधे कह सकते हैं कि यह वॉल्केनिक मूल का पर पठार स्थित है। ठीक है ना, कैसा है? एक वॉल्केनिक, यानी कि कह सकते हैं India occupying a plateau of volcanic origin, यानी कि वॉल्केनिक ओरिजिन का एक कारण है मालवा का प्लेटू। ठीक है, अब अगर हम जियो, अगर हम बात करें कि जियोग्राफिकल बात करते हैं या जियोलॉजिकली बात करते हैं हम, यानी कि भूवैज्ञानिक रूप में अगर हम बात करते हैं तो यहां पर हमको आमतौर पर दो रेंजेस मिलेंगी। विंध्या रेंज के अगर नॉर्थ ईस्ट में बात करेंगे तो ज्वालामुखी क्षेत्र को ये संदर्भित करता है, यानी कि सीधे सीधे कह सकते हैं कि volcanic upland north of the Vindhyachal range. Clear है ना? तो ये विंध्याचल रेंज वाला जो हिस्सा है ये इसका पार्ट माना जाता है। ये मालवा प्लेटो की बात आप लोगों की हमने की। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं मालवा प्लेटू के कुछ और भाग। अगर हिस्टोरिकली मालवा प्लेटू की बात करते हैं तो मालवा क्षेत्र में जो वेस्ट मध्य प्रदेश का भाग है, यानी कि पश्चिमी मध्य प्रदेश के जिले और साउथ ईस्ट राजस्थान का क्षेत्र भी शामिल है, एंड साउथ ईस्ट राजस्थान का क्षेत्र। तो कभी भी अगर आपसे पूछा जाए तो आप सीधे सीधे कह सकते हैं कि एमपी का भी क्षेत्र है और राजस्थान का भी क्षेत्र है। अब मालवा क्षेत्र में पश्चिमी उत्तर प्रदेश और दक्षिण पूर्वी में राजस्थान और वेस्ट में अगर बात की जाएगी तो आप कह सकते हैं गुजरात के साथ भी यहां पर ये इस पठार पर स्थित माना जाता है। तो मालवा का एक बड़ा एरिया हो गया। आप लोगों ने जो देखा यहां पर तीन स्टेट को यहां पर बताया गया है कि तीनों स्टेट में इसका विस्तार माना जाता है। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग आगे देखते हैं मालवा प्लेटू का अब लोकेशन क्या है, आप लोग देख सकते हैं यहां पर ये इस तरीके से ये पूरा मालवा का पठार का क्षेत्र कहा जाता है। ये पूरे में फैला हुआ है। अगर आप मैप वाइज देखेंगे तो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर। देखिए, ये पूरे मध्य प्रदेश के बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट इसमें आते हैं, आप लोग देख सकते हैं। चाहे ये देखिए इंदौर का हो गया, ये सागर डिस्ट्रिक्ट हो गया, ये सारे के सारे डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश के दिए हुए हैं। तो अब हम बात करेंगे अपने छोटा नागपुर प्लेटू की। ये छोटा नागपुर प्लेटू बेसिकली ये कहाँ पर है? छोटा नागपुर प्लेटू की अगर हम बात करते हैं तो ये प्लेटू सबसे इंपॉर्टेंट इसलिए माना जाता है क्योंकि इसको भारत का रूर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भारत का रूर भी कहा जाता है। Chota Nagpur plateau is a plateau in eastern India which covers much of Jharkhand state as well as part of the Orissa, West Bengal, Bihar and Chhattisgarh. तो यहां पर आप देख सकते हैं कि छोटा नागपुर के प्लेटो, प्लेटू में झारखंड, इसके साथ उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, बिहार और छत्तीसगढ़ का भी हिस्सा शामिल हो जाता है। तो एक बहुत बड़े एरिया में ये शामिल हो जाता है। ये छोटा नागपुर प्लेटू की बात हो गई। अब यहाँ पर छोटा नागपुर प्लेटू की कुछ और पॉइंट्स की तरफ हम मूव करते हैं। आप देख सकते हैं कि अगर कभी आपसे पूछा जाए ये कैसा पठार माना जाएगा तो आप कह सकते हैं Chota Nagpur plateau is a continental plateau. कैसा है? एक महाद्वीपीय पठार है, ठीक है ना, महाद्वीपीय पठार है और सामान्य भूमि के ऊपर भूमि का एक व्यापक क्षेत्र बनाता है। समझ रहे हैं ना, यानी कि an extensive area of land thrust above the general land, यानी कि सामान्य जो भूमि है उससे ऊपर का जो एरिया बनाता है वो आपका छोटा नागपुर का पठार कहलाता है। ठीक है, अब छोटा नागपुर के पठार में यहां पर फॉर्मेशन की बात की गई है। तो फॉर्मेशन की अगर बात करते हैं, the plateaus, the plateau has formed by continental uplifts from forces, आप देख सकते हैं from forces acting deep inside the earth, यानी कि पठार का निर्माण हुआ कैसे? महाद्वीपीय उत्थान के द्वारा इसका निर्माण हुआ और जो पृथ्वी के अंदर की क्रियाएं हुई हैं उसके द्वारा इस पठार का निर्माण किया गया। तो ये आपके एग्जाम के लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण पठार बन सकता है। अब इसके पार्ट्स की भी बात कर लेते हैं, क्योंकि ये जहां-जहां पर फैला है इसमें उसके कुछ नाम भी रखे गए हैं। अगर हम बात करें रांची का पठार, जी हाँ, रांची का पठार इसका ही भाग माना जाएगा। The Ranchi plateau is the largest part of the Chota Nagpur. जो इसका रांची वाला एरिया है वो सबसे बड़ा हिस्सा है और उसको नाम भी दिया गया रांची का प्लेटू या रांची का पठार। अब दूसरा इसका पार्ट है द हजारीबाग प्लेटू। हजारीबाग प्लेटू की अगर बात करते हैं, Hazaribagh plateau is often sub divided into two parts, the higher plateau and the lower plateau. अब हजारीबाग प्लेटू की बात आएगी तो यहां पर आपको दिख रहा है उच्च पठार और निचला पठार, इन दोनों का भाग है। तो आप कह सकते हैं कि एक भाग हो गया हजारीबाग का पठार और एक भाग हो गया निचला पठार हो गया। तो हमने पहले ही बताया आपको, एक हजारीबाग हो गया और दूसरा कोडरमा का पठार हो गया। आगे और देखते हैं हम छोटा नागपुर प्लेटू के बारे में। अगर आपसे पूछा जाए कोडरमा प्लेटू, जी हाँ, हजारीबाग और कोडरमा दोनों हैं इसके part. Koderma plateau is also referred to as the Hazaribagh lower plateau और एज द छोटा और एज द चंपारण, जिसको हम लोग कहते हैं ना चौपारण, क्या कह सकते हैं, चौपारण भी कहते हैं, चौपारण, कोडरमा, गिरघी, ये सब प्लेटूज बनते हैं, ठीक है ना। यानी कि एक लाइन में कहेंगे तो कोडरमा पठार को हजारीबाग, निचला पठार या चौपारण कोडरमा गिरघी उप पठार के रूप में भी जाना जाता है। ये आपके एग्जाम ओरिएंटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं। अब देखिए यहां पर इस पठार की अगर बात करेंगे तो आपने देखा रांची का पठार, हजारीबाग का पठार, कोडरमा का पठार, ये तीनों आपने देखा और तीनों के तीनों पार्ट किसके हैं, ये सब के सब पार्ट हैं छोटा नागपुर के। और दो चीजें हमने और नई नई देखी हैं, एक देखा है चौपारण, दूसरा घिरगी। क्लियर है ना? तो ये सारे के सारे पार्ट किसके हो जाते हैं, छोटा नागपुर पठार के भाग माने जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, इसका लोकेशन देख लेते हैं। लोकेशन आप देख सकते हैं, ये पूरा छोटा नागपुर का एरिया है और इस तरीके से इसका विस्तार है यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं ये इस तरीके से बटा हुआ है, कुछ पार्ट इसमें रांची वाले डिवीज़न में है, हजारीबाग वाला डिवीज़न है, कोडरमा वाला डिवीज़न है। तो वहाँ पर इनके डिफरेंट डिफरेंट नाम रख दिए गए क्योंकि जहाँ की वो लैंड्स हैं वही इनके नाम रखे गए हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं और अब हमारा पठार है बघेलखंड का पठार। जैसा कि अभी अभी हमने बताया था कि जो मालवा पठार का जो नॉर्थ ईस्ट वाला पार्ट है, समझ रहे ना, मालवा पठार का नॉर्थ ईस्ट वाला पार्ट नहीं कहेंगे, मालवा पठार के जो नॉर्थ ईस्ट में स्थित है पठार वो हमारा कौन सा हो जाएगा, बघेलखंड का पठार है। और बघेलखंड के पठार में अगर हम बात करेंगे तो मध्य भारत में एक पर्वत श्रृंखला भी है जो मध्य प्रदेश के पूर्वोत्तर क्षेत्रों में और दक्षिणी पूर्वी प्रदेश के एक छोटे से क्षेत्र को कवर करती है, यानी कि उस पर पूरा फैली हुई है। तो ये आपका बघेलखंड के पठार के बारे में हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं बघेलखंड के पठार में। अगर आपसे पूछा जाए कि इसमें कौन-कौन से प्लेसेस आते हैं तो आप सीधे-सीधे बोल सकते हैं it includes Madhya Pradesh, District of Rewa, Satna, Shahdol, Sidhi, Singrauli and Chitrakoot. ठीक है ना? ये चित्रकूट कहाँ का डिस्ट्रिक्ट है? यूपी का ही डिस्ट्रिक्ट माना जाता है, मध्य प्रदेश का नहीं माना जाता है, लेकिन देखिए लिखा हुआ है चित्रकूट ऑफ उत्तर प्रदेश। ठीक है ना? इतने सारे जिले मध्य प्रदेश के और चित्रकूट उत्तर प्रदेश का जिला इसमें शामिल है। तो एक बड़ा पठार ये बघेलखंड का कहा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब हम देखते हैं दंडकारण्य का पठार। यह दंडकारण्य का पठार आखिरकार क्या है? दंडकारण्य की पठार की अगर हम बात करेंगे तो इसका एक बहुत प्राचीन ग्रंथ से संबंध है। उस प्राचीन ग्रंथ का नाम है रामायण। रामायण में जब भगवान रामचंद्र जी को वनवास हुआ था तो ऐसा माना जाता है जो जब वो चौदह वर्ष का वनवास व्यतीत करने गए थे तो इसी दंडकारण्य के जंगल में ही गए थे। और इसकी अगर लोकेशन की बात करेंगे, छत्तीसगढ़ राज्य में ये है, अब ये बस्तर संभाग के लगभग बराबर है। समझ रहे हैं ना? जो इसका बस्तर का जो जोन है, छोट, छोटा नागपुर की नहीं बात कर रहे हैं हम, बात कर रहे हैं दंडकारण्य की। तो जो बस्तर वाला छत्तीसगढ़ वाला रीजन है उसके लगभग ये बराबर ही आता है। तो छत्तीसगढ़ का क्षेत्र है, अगर कभी आपसे पूछा जाए तो आप सीधे सीधे वहां पर बता सकते हैं इस प्लेटू के बारे में। और इस प्लेटू का नाम है, अगर लोकेशन की स्टेट की बात करेंगे तो उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश। अगर इसकी बात की जाएगी तो आप कहेंगे उड़ीसा, छत्तीसगढ़, ठीक है, ये पूरा इसका फैलाव माना जाता है। ठीक है, यहां तक दंडकारण्य की बात क्लियर हो जानी चाहिए। यहां तक क्लियर है सारे लोगों को। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे देखते हैं अब दंडकारण्य के पठार में आखिरकार इसका कितना फैलाव है। It covers about 92,200 square kilometres of land. ठीक है, विच इंक्लूड्स द, अब एक पहाड़ी का नाम लिखा हुआ है अबुझमार। कौन सी पहाड़ी है? Abujhmarh hills in the west and the east Ghat in the east including region Telangana, Andhra Pradesh, Chhattisgarh and Orissa state. Clear है? अगर हिंदी में हम बात करेंगे तो सीधे सीधे कह सकते हैं इसका विस्तार कितना है, बानवे हजार दो सौ वर्ग किलोमीटर। और इसके वेस्ट में अबुझमार हिल है और ईस्ट में बात करेंगे तो ईस्टर्न घाट शामिल है, जिनमें तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा के स्टेट्स शामिल किए जाते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे दंडकारण्य के और पॉइंट्स की। अगर हम अदर पॉइंट्स की बात करते हैं दंडकारण्य की तो जल्दी से देख लेते हैं। दंडकारण्य के पॉइंट की अगर हम और बात करते हैं तो यहाँ पर देखिए दंडकारण्य मीन्स क्या होता है, दंडक, समझेंगे यहाँ पर दंडक। देखिए दंडक की बात की गई है, दंडक का अर्थ होता है वन राक्षस या दंडक का निवास। क्या होता है? दंडक का निवास, यानी कि मींस द दंडक फॉरेस्ट। समझ रहे हैं दंडक क्या है? एक जंगल, जैसा कि हमने बताया कि रामचंद्र जी वनवास बिताने कहां पर गए थे, वन के लिए इसी जंगल में गए थे। तो दंडक प्राचीन भारतीय ग्रंथ रामायण में वर्णित एक वन का भी नाम माना जाता है, यानी कि mentioned in the ancient Indian text Ramayana. Clear है? ये तो दंडकारण्य की एक और विशेषता हो गई, जो कि एक हिस्टोरिकल विशेषता इसकी मानी जा सकती है। अगर हम मैप वाइज देखते हैं तो मैप वाइज आप देख सकते हो, ये एरिया पूरा जो है, ये जो आप दरियाई घोड़ा का हिप्पोपोटेमस के शेप में जो दिखता है, ये आपका छत्तीसगढ़ है। और इतना एरिया छोड़ दिया जाएगा तो ये सारा का सारा ये दंडकारण्य है। क्लियर है बात यहां तक? आगे बढ़ते हैं। और अब हमारा प्लेटू है डेक्कन प्लेटू या दक्कन का पठार। डेक्कन प्लेटू की बात करेंगे तो Deccan plateau is a large plateau in western and southern India. पश्चिम भारत का और दक्षिण भारत का एक बड़ा पठार है। It extends over eight Indian states. अगर हम बात करेंगे तो आठ राज्यों में फैला हुआ है, ठीक है। और इसका जो मिडिल और दक्षिण भारत को पूरा कवर करते हुए एक आवास की एक विस्तृत श्रृंखला को भी ये कवर करता है। यानी कि हम कह सकते हैं सीधे सीधे कि basically wide range of habitats covering most of the central and southern India. Clear है ना? यानी कि सीधे सीधे कहेंगे ये आपका एक महत्वपूर्ण पॉइंट बन सकता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, डेक्कन प्लेटू की कुछ और बात करते हैं। यहां पे आप देख सकते हैं डेक्कन प्लेटू की, अब ये कहां कहां तक फैला हुआ है, तो सीधे सीधे आप कह सकते हैं कि जो गंगेटिक प्लेन एरिया है वहां से लेकर के north by the Satpura and Vindhyachal range which form northern boundary. Clear? यानी कि सतपुड़ा और विंध्याचल पर्वतमाला के उत्तर में गंगा के मैदान से जो अलग किया गया है, इसकी जो नॉर्दर्न बाउंड्री बनाने का ये काम करता है। ईस्टर्न डेक्कन प्लेटू की बात करते हैं, अगर इसके हम ईस्टर्न डेक्कन प्लेटू की बात करते हैं, is at a lower elevation. Lower elevation की बात करते हैं तो ये कैसा है? दक्षिणी पूर्वी तट पर फैला एक कम ऊंचाई पर स्थित है। कैसा है ये? इसकी हाइट कैसी है उसके अकॉर्डिंग क्या है, कम है। ठीक, तो इसीलिए तो जब हम ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट की बात करते हैं तो हम देखते हैं एक घाट ज़्यादा कटा फटा है और एक घाट कैसा है, सीधा सीधा स्ट्रेट फॉर्म में हमको नजर आता है। आगे बढ़ते हैं, डेक्कन प्लेटू के बारे में और देखते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो कि अधिकांश पठार कैसे हैं इसके। Most of the northern part of the plateau is drained by the Godavari river and its tributaries including the Indravati river starting from the Western Ghat and the following east towards by the Bay of Bengal. यानी कि बंगाल का इसका अधिकांश उत्तरी भाग गोदावरी का है, आप देख सकते हैं यहां पर गोदावरी नदी और उसकी सहायक नदियों से बहता है जिसमें इंद्रावती भी शामिल है। ठीक है, और पश्चिमी घाट से शुरू होकर के बंगाल की खाड़ी की ओर ये बहती हुई है। तो ये पूरे डेक्कन प्लेटू का, ये दक्कन के पठार का पूरा ये फैलाव हो गया, पूरा इसका ये मोशन हो गया। आगे बढ़ते हैं हम लोग, ये पूरा डेक्कन के प्लेटू का हमने एग्जाम्पल देखा कि आखिरकार ये दक्कन के प्लेटू में और क्या लोकेशन हो सकती है। अब यहां पर आप देख सकते हैं ये पूरा दक्कन का प्लेटू दिया गया है, तो ये एक दक्षिण का एक अच्छा खासा एरिया कवर करता है। और जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि बे ऑफ बंगाल वाला जो क्षेत्र है उसकी तरफ यहाँ तक जाता है। अगर कभी पूछा जाए इसका निर्माण कैसे हुआ है तो आप देख सकते हैं कि एक वॉल्केनिक एरप्शन हुआ है, यानी कि वॉल्केनिक प्लेटू है ये। एग्जाम्पल अगर पूछा जाएगा तो वॉल्केनिक प्लेटू आप कह सकते हैं। तो ये हमारा सेशन यहाँ तक कंप्लीट होता है आज का। तो अब यहाँ पर आपने समझे हैं पूरे इंडियन प्लेटूज, क्या समझे हैं? इंडियन प्लेटूज। इसके बाद में अब हम आप, आपसे नेक्स्ट सेशन में मुलाकात करेंगे। अब नेक्स्ट सेशन में जब हम बात करेंगे तो आपसे रिवर सिस्टम की बात करेंगे। अब यहां पर आपको एक काम करना है, वो ये करना है कि आप पूरा का पूरा जो मैप है अपनी नज़र के सामने रखिए, उसके बाद में डिटेल पढ़ते रहिए और मैप देखते रहिए, आपको सारे प्लेटूज का लोकेशन क्लियर हो जाएगा, उसका पूरा विस्तार भी आपको क्लियर हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you.